दोस्तों स्वागत है आपका Progressive GK Adda with SK में और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड वन रक्षक के एग्जाम लेवल के बारे में, इसकी कट ऑफ के बारे में, पेपर लीक के बारे में और एग्ज़ाम कैंसिल होगा कि नहीं होगा इसके बारे में। तो इस वीडियो के अंत तक आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम कैंसिल होने वाला है या फिर नहीं होने वाला है। तो चलिए बात कर लेते हैं पहले एग्ज़ाम लेवल के बारे में। तो जो इस एग्ज़ाम का लेवल था वो मध्यम से कठिन लेवल की ओर था एग्ज़ाम, और जो एग्ज़ाम हुआ था वो हुआ था दो शिफ्टों में, यानी कि एक हुआ था मॉर्निंग शिफ्ट में और एक हुआ था इवनिंग शिफ्ट में। और इन दोनों एग्ज़ामों को अगर कंपेयर करा जाए तो जो पहली शिफ्ट का एग्ज़ाम था यानी कि मॉर्निंग शिफ्ट का, वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था सेकंड शिफ्ट के मुकाबले। बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं था, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं था इन दोनों के बीच में, लेकिन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम। अब क्योंकि नॉर्मलाइजेशन वर्क करेगा आपके एग्ज़ाम में तो इसका नुकसान देखने को मिलेगा सेकेंड शिफ्ट वालों को, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का ये फार्मूला होता है, ये नियम होता है नॉर्मलाइजेशन का कि अगर किसी शिफ्ट का एग्ज़ाम थोड़ा सा इजी आता है तो उस शिफ्ट के एग्ज़ाम देने वालों को थोड़ा सा लॉस देखने को मिलता है नंबरों में। तो आइए समझते हैं नॉर्मलाइजेशन को एक सिंपल से फॉर्मूले में, फॉर्मूले के साथ। तो सिंपल सी बात यह है कि अगर हम दो लोगों को लेते हैं, एक फर्स्ट शिफ्ट से और एक सेकंड शिफ्ट से, और दोनों लोगों के सत्तर सत्तर नंबर आते हैं, सत्तर सत्तर। अब क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम तो जो था वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, बहुत ज़्यादा नहीं था, तो हम पहले इसके नंबर लेते हैं। तो जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम था टफ वाला, और इसके नंबर अगर नॉर्मलाइजेशन में डाले जाते हैं तो डिफ़िकल्टी लेवल का डिफरेंस ज़्यादा नहीं था, इसलिए केवल दो से तीन या चार नंबर बढ़ेंगे, यानी कि बहत्तर, तिहत्तर या चौहत्तर नंबर इसके हो सकते हैं। और अगर बात करें इस सेकंड शिफ्ट वाले की, जो कि ईजी शिफ्ट था, थोड़ा सा ईजी, तो इसके नंबर दो या तीन या चार कम होंगे। तो ये डिपेंड करता है कि उन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना था डिफ़िकल्टी लेवल का। तो बात करिए हमने एग्ज़ाम लेवल के बारे में, तो अब बात करते हैं हम इसकी कट ऑफ के बारे में। तो जो इसकी कट ऑफ रहेगी वो रहेगी जनरल कैटेगरी की कट ऑफ पैंसठ से पिचहत्तर नंबर, पैंसठ से पचहत्तर नंबर की इसकी कट ऑफ रहेगी। हो सकता है पैंसठ से थोड़ा सा ऊपर रह जाए, सत्तर भी आ जाए, क्योंकि आगे फिजिकल करवाना है इनने, तो हो सकता है ये लोग ज़्यादा लोग लें, तो सत्तर नंबर इसकी कट ऑफ बन सकती है, सत्तर या पैंसठ भी बन सकती है जनरल की। और दूसरी कैटेगरी की बात करें तो दूसरी कैटेगरी में कट ऑफ जो बनेगी वो बनेगी पचपन से पैंसठ नंबर। और ये कट ऑफ जो बनेगी वो नॉर्मलाइजेशन के ऊपर ही बनेगी, और नॉर्मलाइजेशन का इसमें बहुत बड़ा हाथ होगा। तो अभी जो अनुमान है, जिस तरीके से लोग अपने नंबर बता रहे हैं, तो उस हिसाब से पैंसठ से पचहत्तर बनेगी जनरल की, और बाकी कैटेगरी की बनेगी पचपन से पैंसठ परसेंट। तो चलिए अब बात करते हैं पेपर लीक के बारे में, जो कि आज का मेन टॉपिक है।
तो अगर बात करें पेपर लीक के बारे में, तो पेपर लीक कोई पहली बार तो हुआ नहीं है उत्तराखंड में या फिर सेंटर के एग्ज़ाम में, जैसे किसी एसएससी या रेलवे के एग्ज़ाम में। देखिए, पेपर लीक पहले भी हुए थे और आगे भी पेपर लीक होते ही रहेंगे। जो आप न्यूज़ चैनल में देख रहे हैं या अखबारों में रोज़ पढ़ रहे हैं रुड़की के रुड़की के किसी कोचिंग सेंटर के बारे में, जिसके ओनर को या जिसके टीचर को पकड़ा गया है, टीचिंग के सॉरी पकड़ा गया है उसको नकल के बारे में कि उसने पेपर आउट करवाया या नकल करवाई एग्ज़ाम सेंटर में, तो उसे पकड़ा गया है। और दूसरी तरफ आप सोशल मीडिया में फ़ोटोज़ देख रहे होंगे जो कि आंसर शीट की फ़ोटो है, जो एग्ज़ाम हॉल से निकली है, एग्ज़ाम टाइम के एग्ज़ाम टाइम टाइम की फ़ोटो है जो निकली है, स्क्रीनशॉट, वो काफ़ी वायरल हो रहे हैं सोशल मीडिया में, तो आप वो भी देख रहे होंगे। तो अब होगा ये कि इनके ऊपर इंक्वायरी बैठाई जाएगी और दो से चार लोग या जितने भी लोग हैं उन सबको पकड़ा जाएगा। अब पकड़ा जाएगा या नहीं जाएगा वो बात अलग है, लेकिन हम मान मान के चलते हैं कि उनको पकड़ लिया जाता है। और अब पकड़ने के बाद क्या होगा कि पुलिस वाले अपनी पीठ थपथपाएंगे कि भैया हमने इतने बड़े रैकेट को पकड़ लिया है। और दूसरी तरफ नेता लोग, पॉलिटिशियन लोग ये कहेंगे कि भाई हमने समाज की जड़ें खोदने वाले लोगों को पकड़ लिया है, इस रैकेट को ख़त्म कर दिया है। अब उसके बाद क्या होगा? अब उसके बाद ये होगा कि उसकी जगह कोई और आ जाएगा और वो पेपर लीक करवाना शुरू कर देगा और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। देखिए, एग्ज़ाम कोई भी हो, पाँच से दस परसेंट पेपर तो लीक होता ही होता है, चाहे वो पिछले एग्ज़ाम थे या फिर आने वाले एग्ज़ाम हो, पाँच से दस परसेंट तो होते ही होते हैं। और कुछ पेपर ऐसे होते हैं जो ज़्यादा भी लीक हो जाते हैं, फिर वो आगे आ जाते हैं। तो ये कोई नई बात तो है नहीं। और आपने खुद ऐसे लोगों के मुंह से कई बार सुनी होगी ये बातें कि इस पेपर के लिए इतने पैसे मांगे जा रहे हैं, उस पेपर के लिए उतने पैसे मांगे जा रहे हैं। तो आप सोचिए, जब ये सुनते हैं आप कि इस पेपर के लिए इतने पैसे मांगे जा रहे हैं, तो आपके दिमाग में पहली बात क्या आती है कि आपके दिमाग में पहली बात ये आती है कि इस आदमी को पकड़वा देना चाहिए या इस आदमी का पता लगाना चाहिए कि जो इतने पैसे मांग रहा है और उसकी रिपोर्ट करवा देनी चाहिए पुलिस को। ये बात आती है आपके दिमाग में? नहीं, ये बात आपके दिमाग में नहीं आती है। आपके दिमाग में ये आती है कि अगर इस आदमी को हमने इतने पैसे दिए तो ये भाग तो नहीं जाएगा, या फिर इस आदमी को इतने पैसे दिए तो ये क्या सिलेक्शन करवा पाएगा हमारा। भाई ये बात आती है, क्योंकि हमें पता है कि लीक जो है वो नॉर्मल है और इसे नॉर्मल लेना चाहिए, क्योंकि अब ये सोशल मीडिया में वायरल हो गई है, हर जगह इसी की तस्वीर आपको देखने को मिलेगी, हर जगह इसी के ऊपर बात होगी, हर दिन कुछ ना कुछ आपको नया वीडियो देखने को मिलेगा अलग अलग चैनलों में, अलग अलग जगहों में, कि आज इस इस कमेटी ने ये बोला, इस कमेटी ने वो बोला, इस नेता ने वो बोला, या फिर इस आयोग के इस अध्यक्ष ने ये बोला इस पेपर लीक के मामले में, और मुख्यमंत्री जी ने इसको फटकार लगाई, उसको गाली दी। तो ये सब सुनने को मिलेगा ही मिलेगा आपको। तो इस सब को सुनने की बजाय, इनमें टाइम वेस्ट करने की बजाय आप जो है अपने आने वाली परीक्षाओं की ओर फोकस करें।
क्योंकि ये खबर जो है एकदम बहुत तेज़ी से फैली है और हर किसी की ज़ुबान पे लगभग अभी यही नाम है कि भैया पेपर लीक हो गया है वन रक्षक का। तो जो है जो पढ़ने वाले जो लोग हैं वो वो जो है हताश और निराश हो गए होंगे। और बहुत सारे लोग तो ऐसे होंगे जो एक से डेढ़ महीने तक अभी किताब खोलने वाले ही नहीं है उत्तराखंड की। तो ऐसा नहीं करना है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है आपको। पेपर लीक को एग्ज़ाम का हिस्सा मान के आप तैयारी करिए और यही करना चाहिए आपको, क्योंकि अगर आप तैयारी करना छोड़ दोगे तो बाकी के लोग जो एग्ज़ाम पेपर लीक को एग्ज़ाम का एक हिस्सा मान के तैयारी करेंगे उनका सिलेक्शन हो जाएगा और आप जो है पीछे रह जाएंगे। और और अगर इंडिया की रैंकिंग है अस्सी नंबर, सॉरी अस्सी रैंकिंग है अगर इंडिया की एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी देशों के मुकाबले अगर इंडिया की रैंकिंग जो है अस्सी है करप्शन के मामले में, तो कहीं ना कहीं इस बात में सच्चाई होगी, इसलिए अस्सी अस्सी की रैंकिंग आ रही है इंडिया की। तो हमें मान लेना चाहिए कि भाई करप्शन जो है वो रियल है, वो सच में हमारे समाज में विद्यमान है। और इसको एक्सेप्ट करते हुए और पेपर लीक को एग्ज़ाम का हिस्सा मानते हुए हमें आगे की तैयारी करनी चाहिए। तो ये थी भाई पेपर लीक का कॉन्सेप्ट। अब बात करते हैं एग्ज़ाम कैंसिलेशन का की बात, जो कि फाइनल इशू है इस टॉपिक का। तो बात करें अगर एग्ज़ाम कैंसिलेशन की, तो बात यह है कि एग्ज़ाम कैंसिल तभी होगा जब गवर्नमेंट चाहेगी। अगर गवर्नमेंट चाहती है, स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट का एग्ज़ाम है, अगर गवर्नमेंट चाहती है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो तो ये एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा, और अगर गवर्नमेंट नहीं चाहती कि एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हो तो ये एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा। फिर चाहे को फिर चाहे केस हाई कोर्ट में जाए या सुप्रीम कोर्ट में, फ़र्क नहीं पड़ता, होगा वही जो गवर्नमेंट चाहेगी। और गवर्नमेंट नहीं चाहेगी कि ये एग्ज़ाम कैंसिल हो, ये सीधी और साफ सिंपल सी बात है कि गवर्नमेंट नहीं चाहती इस वक्त कि ये एग्ज़ाम कैंसिल हो या फिर इस इस एग्ज़ाम को दोबारा कराया जाए, क्योंकि बहुत सारी भर्तियाँ भी <clears throat> पेंडिंग पड़ी है स्टेट गवर्नमेंट के पास और बहुत सारी नई भर्तियाँ करवानी है। ऐसे में इतनी बड़ी भर्ती को दोबारा करवाएगी या कैंसिल करवाएगी तो उल्टा जूते गवर्नमेंट के सर पे ही पड़ने वाले हैं। और इतनी बड़ी भर्ती को दोबारा करवाना ये कोई मामूली बात नहीं है। तो फ़िलहाल होगा क्या? फ़िलहाल ये होगा कि गवर्नमेंट ये कहेगी कि हमें भर्ती कैंसिल नहीं करवानी है, और आयोग ये कहेगा कि हम हमारे पेपर में कोई त्रुटि नहीं है, जिन लोगों ने इसको ये काम किया उनको पकड़ पकड़ा जा रहा है, उनके ऊपर इंक्वायरी करी जा रही है, लेकिन हमारे पेपर में कोई त्रुटि नहीं है, आयोग ये कहेगा। और तीसरी तरफ कोर्ट ये कहेगा, अगर ये केस कोर्ट में जाता है और चला ही जाएगा तो हाई कोर्ट ये कहेगा कि इस एग्ज़ाम को कैंसिल करवा दो या फिर इसे दोबारा करवाओ, जो कि गवर्नमेंट को एक्सेप्ट होगा नहीं। और क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो काफ़ी बड़ा रोल अदा करती है इन एग्ज़ामों में या फिर और डिसीजनों के मामलों में, तो गवर्नमेंट नहीं चाहेगी कि ये एग्ज़ाम कैंसिल हो और हाई कोर्ट चाहेगा कि ये एग्ज़ाम कैंसिल हो जाए।
तो बात यह है कि अब ये एग्ज़ाम जो है स्टे स्टे लग जाएगा इस एग्ज़ाम में। और स्टे का मतलब ये होगा कि ना तो ये एग्ज़ाम कैंसिल होगा, ना ये एग्ज़ाम दोबारा होगा और ना इस एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आएगा। और ये कब तक होगा? ये हो सकता है इसमें तीन महीने लग जाए, हो सकता है छः महीने लग जाए, या हो सकता है एक साल लग जाए। लेकिन फ़िलहाल तो आप ये समझिए कि कोई डिसीजन नहीं आने वाला है अभी इतनी जल्दी कि ये एग्ज़ाम कैंसिल होगा या फिर इसका रिज़ल्ट आएगा या फिर ये एग्ज़ाम जो है दोबारा होगा। तो फ़िलहाल मान के चलिए चलिए आप छः महीने तक आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये एग्ज़ाम में चल क्या रहा है। इसको एक एग्ज़ाम्पल से समझते हैं हम। अभी कुछ दिनों पहले का एक एग्ज़ाम्पल लेते हैं, एक साल पहले की लगभग बात है। जब एसएससी सीजीएल का, आपने एसएससी का नाम सुना होगा, एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इसमें एसएससी सीजीएल का जो पेपर करवाया जाता है जो कि सेंटर लेवल का होता है, इस लेवल को जब करवाया गया था एसएससी सीजीएल का हर साल एग्ज़ाम होता है, तो इसका एक साल पहले या डेढ़ साल पहले पेपर लीक हो गया था। मेंस का पेपर इसका लीक हुआ था। उसके काफ़ी सारे स्क्रीनशॉट बाहर आए थे और एक जगह से नहीं आए थे, अलग अलग स्टेटों से स्क्रीनशॉट आए थे बाहर, अलग अलग जगहों से अलग अलग लोगों के दर्जनों के हिसाब से स्क्रीनशॉट बाहर आए थे। लेकिन गवर्नमेंट नहीं चाहती थी कि एग्ज़ाम कैंसिल हो। उसके ऊपर सीबीआई इंक्वायरी भी बैठी और बहुत सारी इंक्वायरी बिठाई गई, बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया। तो हाई सुप्रीम कोर्ट ने तो सीधे तौर पे कहा था कि इस एग्ज़ाम को कैंसिल कर देना चाहिए, उस एग्ज़ाम को एसएससी सीजीएल की बात कर रहा हूँ। तो सुप्रीम कोर्ट ने सीधे तौर पे कहा था कि इस एग्ज़ाम को कैंसिल कर देना चाहिए। लेकिन केंद्र सरकार जो थी उस टाइम पे, एक साल पहले की बात बता रहा हूँ आपको, तो एक डेढ़ साल पहले की बात है, तो तो केंद्र सरकार जो थी वो चाहती थी कि एग्ज़ाम कैंसिल ना हो, एसएससी सीजीएल का इसका फाइनल डिसीजन जो है वो निकाला जाए। तो हुआ ये कि वो एग्ज़ाम जो है एकदम स्टे में चला गया। तो ना कोई डिसीजन आया कि उसका रिजल्ट निकालना चाहिए, ना रिजल्ट का डिसीजन आया, ना री एग्ज़ाम का डिसीजन आया और ना एग्ज़ाम कैंसिलेशन का डिसीजन आया। तो लगभग छः महीने के बाद एक साल बीत गया और एक साल के बाद जब सब लोग थक गए तब कुछ वकीलों ने ये दलील दी कि भाई स्टूडेंट का बहुत ज़्यादा जो है टाइम बर्बाद हो चुका है, बहुत सारे लोग अभी बेरोजगारी घूम रहे हैं और बहुत सारे लोगों को इंक्वायरी के तहत जो है पकड़ भी लिया गया है, तो ऐसा अब सही होगा कि अब इसका एग्ज़ाम का जो है रिज़ल्ट अनाउंस कर दिया जाए। उन वकीलों ने ये दलील दी सुप्रीम कोर्ट में। तो अब हुआ ये कि सुप्रीम कोर्ट को भी अब डिसीजन सुनाना था क्योंकि लोगों के भविष्य का सवाल था, बहुत सारे लोग वेट कर रहे थे और सच में बहुत लोगों की जो है एज ख़त्म हो रही थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने जवाब मांगा, जवाब नहीं एक सलाह मांगी केंद्र सरकार से। तो सेंट्रल गवर्नमेंट से जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने सलाह मांगी तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने डायरेक्ट रिजल्ट अनाउंस कर दिया। आपको ये, आप यकीन नहीं मानोगे, जिस दिन फाइनल डिसीजन आया सुप्रीम कोर्ट का, लगभग एक बजे के दोपहर एक बजे ये फाइनल डिसीजन आया कि इस भर्ती का रिजल्ट घोषित कर दिया जाए और उसी दिन लगभग एक घंटे में दो बजे के टाइम पे वो रिजल्ट जो है अनाउंस हो गया, जो कि डेढ़ साल पहले, जो कि डेढ़ साल से पेंडिंग पड़ा था। तो आप समझ गए होंगे कि ये स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है इन एग्ज़ामों में, क्योंकि ये भर्ती जो है स्टेट लेवल की है, तो हमारी राज्य सरकार का बहुत बड़ा रोल होगा इसमें, इस एग्ज़ाम के डिसीजन के ऊपर, क्योंकि गवर्नमेंट जो चाहती है वही होता है, और अगर गवर्नमेंट जो चाहती है वो नहीं होता है तो एग्ज़ाम पे लग जाता है स्टे, जो कि आप देखेंगे आने वाले टाइम पे। तो बात सिंपल सी ही है कि गवर्नमेंट नहीं चाहती कि एग्ज़ाम कैंसिल हो, और सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट हाई कोर्ट ये चाहता है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो जाए, तो सिंपल सी बात है स्टे लगेगा। और अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, सॉरी, अगर हाई कोर्ट हाई कोर्ट से ये मामला सुप्रीम कोर्ट की ओर जाता है तो आप निश्चिंत रहिए, वहाँ भी बीजेपी की सरकार है, एक ही गवर्नमेंट है स्टेट और सेंटर में बीजेपी की, तो वहाँ बीजेपी अपना प्रभाव ज़रूर छोड़ेगी उस पर, और वहाँ भी स्टे ही लगेगा। तो फिलहाल के लिए इसमें स्टे ही लगेगा। आप चाहे कोई भी वीडियो देखें आप आगे जाके, या कोई भी खबर सुने कि ये इंक्वायरी बैठ रही है, किसी ने ये कहा, जज ने ये कहा, प्रधानमंत्री ने ये कहा, या फिर मुख्यमंत्री ने ये कहा, प्रधानमंत्री तक तो बात ही नहीं पहुंचने वाली है। तो वो सब फालतू की बातें होगी, टाइम वेस्टिंग वाली बातें होगी, और लोग जो हैं जिनने तैयारी करी है उनको एकदम डिसमोटिवेशन होगा उनको। और बाकी जो इसके इससे रिलेटेड जो भी अपडेट होगा दोस्तों वो आपको मिल जाएगा। और आपका जो भी विचार है, आप जो भी सोचते हैं भर्ती के बारे में, प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइए। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। Thanks for watching.